साथियों, हमारी सरकार ने निरंतर बाबा साहब आंबेडकर के सम्मान और गौरव को और बढ़ाने का काम किया है। बीते पांच वर्षों में दिल्ली में, मऊ में, नागपुर में, मुंबई में और लंदन में बाबा साहब से जुड़े पांच स्मारकों को पंच तीर्थ के रूप में हमने विकसित किया है। ये जो काम आज किए जा रहे हैं, ये बरसों पहले भी हो सकते थे, लेकिन कांग्रेस को अपने परिवार के आगे कोई दिखता नहीं है, इसलिए उसने बाबा जैसे साहब जैसे महापुरुष को भी नजरअंदाज किया, उनका अपमान किया। भाइयों और बहनों, यहां Uttar Pradesh में तो बसपा ने बाबा साहब के नाम पर सरकारें बनाई है, लेकिन बाबा साहब के लिए बहन जी के मन में कितना सम्मान रहा है, इसकी सच्चाई भी आज यहां खोलना चाहता हूं। ये खोलना जरूरी है ताकि ये कैसे दोगले लोग हैं ये आपको फिर से याद आना चाहिए। आज modi को हटाने के नाम पर ये बहन जी किसको जाकर के मिली है? बहन जी आज किसके लिए वोट मांग रही है? भाई और बहनों, जो लोग बाबा साहब का अपमान करने का एक भी मौका नहीं छोड़ते थे, अब बहन जी के लिए माननीय और सम्माननीय हो गए हैं। साथियों, याद करिए, जिन लोगों के लिए बहन जी अब वोट मांग रही है, उन्होंने बाबा साहब की प्रतिमा को देखकर कहा था कि ये प्रतिमा कह रही है कि ये जमीन मेरी है, और आंग-, अंगुली ऐसे रखी है तो आगे कहते हैं और सामने वाला प्लॉट भी मेरा है।
ये कहा था कि नहीं कहा था? बाबा साहब का अंबेडकर का अपमान किया था कि नहीं किया था? साथियों, जो बाबा साहब आंबेडकर को भूमाफिया कहते थे, उन्होंने दलितों की बस्तियां उजाड़ दी, दलितों पर फर्जी केस करवाए, दलितों के घर पर कब्जा कर लिया। उनके लिए बहन जी खुशी खुशी बाबा साहब के विरोधियों के लिए वोट मांग रही है। भाइयों बहनों, ये तब होता है जब आपका लक्ष्य सिर्फ और सिर्फ कुर्सी पाना होता है। ये तब होता है जब सिर्फ जात पात की राजनीति आपका आधार होता है। ये तब होता है जब आपको देश की, राष्ट्र की चिंता नहीं होती।